फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इस blouse का cutting बताऊंगी। ये princess cut deep neck blouse है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को भी इसका जैसा परफेक्ट फिटिंग्स blouse आते हैं तो आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिए कैसे princess cut blouse को cutting करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लीजिए। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ से blouse का लंबाई रखूंगी। blouse का लंबाई कितने इंच तक रखना है आप अपने हिसाब से लेना है। यहाँ से blouse तैयार होगा 14 इंच तक, तो मैं यहाँ से टोटल लंबाई रखूंगी 15 इंच तक। एक्स्ट्रा 1 इंच लिया सिलाई मार्जिन के लिए। तो टोटल मैंने यहाँ पर देखिए 15 इंच तक लूँगी। हमेशा लंबाई आप अपने हिसाब से लेना है। तो चलिए अभी शोल्डर का measurement लेना है। जैसे कि ये नॉर्मल Deep neck है तो यहाँ से मैं देखिए कितना तक शोल्डर लेना है। तो शोल्डर देखिए यहाँ से 5.5 इंच तक ही रखूँगी और यहाँ से आर्महोल के measurement रखूँगी 6 इंच तक रखूँगी। ये princess cut है तो इसलिए मैंने यहाँ से 6 इंच तक लिया है और यहाँ से 5.5 इंच तक बराबर मिलाऊंगी। तो चलिए अभी यहाँ से नेक लाइन लेना है। यहाँ से 2 इंच का नेक लाइन रखूँगी। फिर यहाँ से टोटल मैं यहाँ पर देखिए 5 इंच तक रखूंगी। सिलाई करने के बाद ये 4 इंच तक हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए जितना भी मिलता है ये पूरा का पूरा नेक डीप में चला जाएगा। तो चलिए यहाँ से 2.5 इंच तक रखूंगी। ये बैक साइड की तरफ से हुक होगा। तो यहाँ से मैंने राउंड नेक का शेप लगा लिया। तो चलिए अभी यहाँ से चेस्ट का measurement लेना है। जैसे कि यहाँ पर ये blouse 38 साइज है तो मैं यहाँ से 9.5 इंच तक रखूँगी। 38 के चड्डा ही से लेना है और यहाँ पर एक्स्ट्रा fabric 2 इंच तक रखूँगी। आप हमेशा एक्स्ट्रा fabric अपने हिसाब से लेना है और कमर का measurement चेस्ट से हमेशा 1 इंच कम कर कर ही लेना है। फिर चलिए आर्महोल का यहाँ से शेप देना है। ये मैं 1 इंच का लगभग शेप लगाया है। तो यहाँ से कुछ इस तरीके से इस शेप को मिला दूंगी। मिलाने के बाद देखिए आर्महोल के नीचे से हाफ इंच का लगभग कुछ इस तरीके से शेप मिला देना है। Princess cut blouse cutting करना बहुत ही इजी है। हर blouse में पहले बैक पार्ट cutting करने से कोई भी blouse cutting में दिक्कत नहीं होता है। तो इसलिए हमेशा blouse cutting करने से सही तरीका जानिए और blouse को अच्छा से सिलाई कीजिए। तो blouse को हमेशा बैक पार्ट ही cutting करना होता है। अगर बैक पार्ट पहले cutting कर लेने से फ्रंट पार्ट cutting करने में बहुत ही इजी होता है।
जैसे कि यहाँ पर बैक साइड की तरफ से ओपन होगा, हुक होगा, तो यहाँ से cutting कर लूँगी बराबर कर कर। तो चलिए अभी फ्रंट साइड काट करूँगी। फ्रंट साइड cutting करने के लिए मैंने fabric को फिर से यहाँ पर टू फोल्डिंग कर कर लूँगी, जैसे कि अस्तर का fabric को, और बैक पार्ट से हिसाब से यहाँ पर ज़्यादा फ्रंट साइड की तरफ से फोल्डिंग करूँगी और लंबाई में भी लूँगी। Princess cut blouse में लंबाई और चौड़ाई की तरफ से ज़्यादा लेना होता है। अगर ज़्यादा नहीं लेने से आपका blouse फ्रंट साइड की तरफ से बहुत ही समस्या हो जाएगा। तो चलिए अभी बैक पार्ट को इस तरीके से इसका ऊपर में रखने के बाद यहाँ पर पहले इसी का हिसाब से निशाना लगा कर लेना है।
तो चलिए फ्रंट साइड की तरफ़ से लंबाई में भी एक्स्ट्रा वन इंच नहीं तो हाफ़ इंच तक इस तरीके से एक्स्ट्रा ज़्यादा लेना है लंबाई में। चाहे तो आप वन इंच लेना है तो वन इंच ले सकती हो, हाफ़ इंच लेना है तो हाफ़ इंच भी ले सकती हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर वन इंच ले लिया है, एक्स्ट्रा फैब्रिक होने से कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको बाद में ज़्यादा लंबाई होने से काट कर सकती हो, लेकिन कम होने से थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो चलिए अभी इसका बराबर पहले निशाना लगा कर ले लूँगी।
तो चलिए यहाँ से फ्रंट नेक डीप लेना है, कितना तक लेना है, यहाँ से देखिए मैं टोटल सेवन इंच तक रखूँगी और यहाँ से 2.5 इंच तक रखूँगी। इस तरीके से मिलाकर लेना है। लेने के बाद देखिए यहाँ से कितना तक लेना है, यहाँ से देखिए 4.5 इंच में एक निशाना लगाऊँगी और यहाँ से इस तरीके से मिला देना है। यहाँ पर देखिए फ्रंट साइड की तरफ़ से सिंपल सा नेक डिजाइन होगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिजाइन बनाऊँगी। ये देखिए बिल्कुल सिंपल डिजाइन है। आप चाहे तो इसमें कोई भी नेक डिजाइन लगा सकती हो। तो चलिए अभी बास पॉइंट के लिए measurement रखूंगी। बास पॉइंट हमेशा अपने बास पॉइंट के हिसाब से ही रखना है। टोटल यहाँ पर देखिए 11.5 इंच तक मिलता है और सिलाई के लिए हाफ इंच, तो टोटल 12 इंच का बास पॉइंट रखूंगी। फिर चलिए एपेक्स पॉइंट के लिए measurement लेना है। जैसे कि ये ब्लाउज 38 साइज है तो मैं यहाँ पर देखिए पेट अटैच नहीं करूँगी। तो पेट अटैच नहीं करने से यहाँ से कितने इंच तक लेना है, थ्री इंच से छः फुट ज़्यादा रखूँगी और यहाँ से भी थ्री इंच से छः फुट ज़्यादा रखूँगी। मैंने यहाँ पर देखिए हर जगह से सामान बराबर ले लिया है। तो यहाँ से देखिए थ्री इंच का measurement लूँगी, इस साइड से वन एंड हाफ और इस साइड से वन एंड हाफ, इसको टाक्स लगाने के लिए। और इसको देखिए थोड़ा तिरछा टाइप से कुछ इस तरीके से मिलाऊंगी। ये देखिए जिसका ज़्यादा हेवी साइज है उन लोगों के लिए थ्री इंच तक लेना है और जिसका ज़्यादा साइज कम है उन लोगों के लिए थोड़ा कम लेना है। तो यहाँ से देखिए ये सिलाई करने के बाद इस साइड से भी कपड़ा खिंचाव आ जाएगा। तो यहाँ से कितना तक लेना है, यहाँ से मैं टू इंच तक एक्स्ट्रा फैब्रिक लूँगी, क्योंकि सिलाई के टाइम में मैंने एक्स्ट्रा ज़्यादा करके भी ले लिया है। फिर यहाँ से देखिए इस तरीके से मैंने थोड़ा तिरछा टाइप से मिला दिया है। चाह तो आप इस साइड से भी आर्महोल के साइड की तरफ से भी हाफ इंच लेना है तो ले सकती हो। और यहाँ से देखिए 5.5 इंच तक रखूँगी। फिर इसको देखिए इस पॉइंट के साथ मिला कर देना है और यहाँ से कुछ इस तरीके से मिला देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकती हैं पूरा पूरी कंप्लीट है इसका ड्राफ्टिंग फ्रंट साइड के। तो चलिए अब इसको काट लगा लूँगी।
तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से फ्रंट साइड का नेक डिज़ाइन काट किया है। ये देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन है ये। तो चलिए अब स्लीव काट करूँगी। स्लीव काट करने के लिए देखिए अस्तर को फिर से कुछ इस तरीके से फोर फोल्डिंग करके ले लूँगी। साइड से हम एक्स्ट्रा अस्तर जॉइन करना होगा थोड़ा सा, जैसे कि वन इंच का लगभग कुछ इस तरीके से अस्तर जॉइन करूँगी। तो चलिए अभी स्लीव का लंबाई लेना है। स्लीव का लंबाई देखिए ये स्लीव तैयार होगा, नाइन इंच तक तैयार होगा और एक्स्ट्रा मैं यहाँ से वन पॉइंट फाइव इंच तक रखूँगी, क्योंकि देखिए शोल्डर के साइड की तरफ से भी सिलाई में दाबेगा और यहाँ पर स्लिप का मोड़ के साइड की तरफ से भी सिलाई में दाबेगा। तो यहाँ से मैं 1.5 इंच तक एक्स्ट्रा ज़्यादा लंबाई ले लिया है। तो देखिए हम इसी साइड की तरफ से एक्स्ट्रा स्लिप ज्वाइन करना होगा अस्तर पे, तो फैब्रिक में शायद नहीं होगा। तो यहाँ से कितना तक लेना है, यहाँ से मैं 7.5 इंच नहीं तो 7 इंच एट इंच एट इंच तक कुछ इस तरीके से ले लूँगी। बाद में यहाँ से अटैच करने के बाद फिर से इसको मिलाकर काट करूँगी और यहाँ पर देखिए फ़िलहाल मैं वैसे ही काट कर लूँगी। तो इसमें देखिए और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैं काट लगा लूँगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अस्तर के cutting पूरा पूरी कंप्लीट है। तो चलिए अभी फैब्रिक में काट करूँगी। फैब्रिक में काट करना बहुत ही इजी है। तो चलिए यहाँ से बैक पार्ट काट करूँगी। बैक पार्ट को काट करने के लिए मैंने कुछ इस तरीके से फैब्रिक को फोल्डिंग करके ले लिया है। तो चलिए यहाँ से काट लगा लूँगी। फटाफट यहाँ से काट लगा लेना है।
तो इसलिए अभी स्लीव काट करूँगी। यहाँ पर आप लोग देख सकती है अस्तर का फैब्रिक कम है, फैब्रिक ज़्यादा है। तो अभी देखिए फैब्रिक में जितना तक लेगा अस्तर में भी ठीक उतना इंच ही रखूँगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए अस्तर पे अलग से यहाँ पर ज्वाइन करना होगा। मैंने इस तरीके से घुमा कर ले लिया और एक्स्ट्रा ज़्यादा टू इंच तक ले लिया है। तो चलिए इसी के हिसाब से ही अस्तर का फैब्रिक भी ज्वाइन करूँगी।
Blouse का cutting पूरा पूरी कंप्लीट है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग इस blouse का सिलाई का वीडियो चाहिए तो आप लोग हमें कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के लिए इसका सिलाई का वीडियो भी अपलोड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।